नमस्कार दोस्तों, फिर से स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। दोस्तों इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ, अगर आपके पास poco m2 है, m3 है या कोई और मॉडल है, तो यहाँ पे आप play store sign in कैसे कर सकते हैं या फिर आपका google account kaise add कर सकते हैं अपने मोबाइल में। तो यहाँ पे play store पे जब आप क्लिक करेंगे या किसी भी एप्लीकेशन पे गूगल के, तो यहाँ पे sign in का ऑप्शन मांगेगा आपसे। sign in पे क्लिक कर लेना है और वेट कर लेंगे। इंटरनेट से आपका मोबाइल कनेक्ट होना चाहिए, चाहे वाईफाई से या मोबाइल डेटा कुछ भी। और यहाँ पे जो भी आपकी ईमेल आईडी है वो डाल लेंगे और इसके बाद नेक्स्ट पे क्लिक कर लेंगे। यहाँ पे आपको पासवर्ड एंटर करना है। इसका पासवर्ड मैंने एंटर कर लिया है, अगर आप भूल गए हैं तो फॉरवर्ड पासवर्ड कर लेंगे। तो यहाँ पे आप ओटीपी से भी लॉगिन कर सकते हैं और क्रिएट कर सकते हैं, ठीक है। अगर भूल गए हैं तो उसकी वीडियो अलग से है। I agree पे क्लिक कर लेंगे। अगर नया अकाउंट क्रिएट करना है तो क्रिएट करने वाली वीडियो अलग से है, चैनल पे जाके देख लेंगे। बैकअप चाहिए तो इसको चेक मार्क करके एक्सेप्ट कर लेंगे। और इसके बाद यहाँ पे आपका लॉगिन हो चुका है, देख सकते हैं कॉर्नर पे आपकी ईमेल आईडी देखने को मिल जाएगी। तो इस टाइप से sign in के प्रॉब्लम को फिक्स कर लीजिएगा। चलिए मिलते हैं आपको एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।